पराठे तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन ऐसा स्पेशल यूनिक sandwich paratha आपने पहले नहीं खाया होगा। तो फिर देर किस बात की, स्टार्ट करते हैं Tasty Food with sangeeta में ये यूनिक recipe. तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बोल में दो कप गेहूँ का आटा लिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक और साथ ही इसमें जा रहा है एक चम्मच ऑयल। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स कर लिया और अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका डो तैयार करेंगे। पानी बहुत ज़्यादा एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा डालें और डो तैयार करें। यहाँ पर डो हमें बहुत ज़्यादा हार्ड या बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है। जिस तरह का डो नॉर्मली आप अपने घर में चपाती के लिए लगाकर तैयार करते हैं, ऐसा ही डो लगाकर तैयार कर दीजिए। तो यहाँ पर इस डो को आपको अच्छे से गूंदते हुए लगाना है। आप एक बार ये sandwich paratha अपने घर पर बनाकर देखिए, घर में सबको ये बेहद पसंद आता है और आपके बच्चे हमेशा इसी nashta की डिमांड करेंगे। अब ये डो अच्छे से लगाकर मैंने तैयार कर लिया है, तो इसे हम कवर कर देते हैं पाँच से सात मिनट के लिए, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और इधर हम paratha सैंडविच के लिए स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो गैस पर एक पैन रखें और इसमें दो चम्मच तेल डालें। जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें डालें आधा चम्मच ज़ीरा। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ मीडियम रखा है। एक चौथाई चम्मच हींग। जीरा अब अच्छे से तड़क चुका है तो मैं इसमें ऐड करूँगी अब अदरक। तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच अदरक। अदरक को मैंने घिस के डाला है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज। मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज बारीक कट करके इसमें ऐड किए हैं। अब हमें प्याज को भूनना है, तो मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हमें प्याज को भून लेना है। प्याज और अदरक दोनों ही साथ में भुन जाएंगे। बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करेंगे हम, प्याज को हल्का सा भूनेंगे। अब ये देखिए, यहाँ पर ये जो प्याज है ना, इसका कलर धीरे-धीरे चेंज हो रहा है। हाई फ्लेम पर नहीं भूनना, मीडियम फ्लेम रखें और इसे भूनें। अब प्याज अच्छे से भुन के तैयार हो चुका है, तो मैं इसमें ऐड करूँगी इस स्टेज पर एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अब मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर। मैंने तीन टमाटर बारीक कट करके इसमें ऐड किए हैं। इन्हें अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। अब मैं इसमें डालूंगी कुछ मसाले। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक। नमक डालने से टमाटर मिर्च वगैरह जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। और अब मैं इसमें डालूंगी एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें जा रहा है आधा चम्मच धनिया पाउडर। अब इसे और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैंने इसमें दस बारह पुदीने के पत्ते कट करके डाले हैं। अगर आप पुदीना खाना पसंद नहीं करते तो आप इसमें धनिया पत्ता भी ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पुदीने का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा इसमें, इसलिए मैंने पुदीना पत्ते डाले हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो टमाटर प्याज वगैरह है ना, वो हल्के सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी हम इसमें थोड़ी सी हल्दी भी ऐड कर देते हैं। एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी डाल देना काफ़ी होगी। अब इसे अच्छे से आप मिक्स कर दीजिए।
अभी हम इसमें एक ख़ास चीज़ और ऐड करेंगे, जिससे इस स्टफिंग में थोड़ी बाइंडिंग आ जाएगी और जो मॉइस्चर है ना इसमें इतना ज़्यादा वो भी कम हो जाएगा। तो मैं यहाँ इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच भुना हुआ बेसन। बेसन को मैंने पहले ही भून लिया था, ये भून के ऐड किया है मैंने। अब इसे अच्छे से आप मिक्स कर दीजिए। ये स्टफिंग में बेसन अच्छे से मिक्स हो गया और आप देख सकते हैं कि बेसन डालने से ही जो स्टफिंग है ना उसका मॉइस्चर काफ़ी कम हो गया। अब हमें यहाँ पर दो मिनट तक इसे भूनना है, तो लगातार इस तरीके से मिक्स करते हुए इसे दो मिनट तक और हम भूनेंगे। इस स्टफिंग में से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब ये आप देख सकते हैं मॉइस्चर बहुत हद तक कम हो चुका है। तो अब लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। अब गरम मसाला को इसमें अच्छे से मिक्स करें। मैं इसमें आमचूर पाउडर नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैंने देसी टमाटर लिए थे, वो थोड़े खट्टे होते हैं। अगर आप इसमें आमचूर पाउडर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये स्टफिंग तैयार है। आप गैस का फ्लेम ऑफ कीजिए और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख दीजिए। और अब इधर ये आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है, तो एक बार फिर से हम थोड़ा सा इसे गूंद लेते हैं इस तरह। और इस तरीके से एक मिनट तक इसे गूंदने के बाद अब इससे हम लोइयाँ तैयार करेंगे। तो जिस तरह की लोइयाँ हम चपाती के लिए तैयार करते हैं ना, उससे थोड़ी सी बड़ी लोई ये मैंने बना के तैयार की है। तो इसी तरह आपको सारी लोइयाँ बना के तैयार कर लेनी है। ये देखिए, नॉर्मल चपाती की जो लोई होती है ना, उससे थोड़ी बड़ी लोई बनाएं। और अब लोई के ऊपर आपको सूखा आटा लगाना है। तो यहाँ ये मैंने गेहूं का सूखा आटा लिया है, ये लोई के ऊपर लगा लिया है। और अब हमें एक बड़ी सी चपाती बेल के तैयार कर लेनी है। सभी तरफ से एक जैसा बेल के तैयार करेंगे, कहीं से पतला और कहीं से मोटा नहीं रखेंगे। बीच बीच में ज़रूरत के अनुसार सूखा आटा डस्ट करते जाइए और इसे बेल कर तैयार कीजिए। अब ये देखिए, मैंने बड़ी सी चपाती बेल के तैयार कर ली है और अब हमें इसे कट करना है। यहाँ पर मैं इसे स्क्वायर शेप में कट करूँगी। तो इस तरह दोनों साइड से कट कर लीजिए पहले, और अब इधर भी दोनों साइड से हम इसे कट करेंगे। और ये देखिए, हमने ये स्क्वायर पीस निकाल के तैयार कर लिया। इस साइड का जो बचा हुआ है ना, इसे हम हटा देंगे। और अब हमें इस पर लगाना है सॉस। तो यहाँ पर ये सॉस मैंने लगा दिया। साइड जो है हम इसकी थोड़ी थोड़ी सी छोड़ देंगे, उन पे हमें सॉस नहीं लगाना है, साइड से थोड़ा थोड़ा छोड़ दें। और ये देखिए, अब जो हमने स्टफिंग तैयार की थी ना टमाटर प्याज वाली, वो हमें इसके ऊपर इस तरह लगानी है। एक तरफ लगाएंगे इस तरह ट्रायंगल शेप में मैंने ये स्टफिंग लगाई है। बहुत ज़्यादा स्टफिंग नहीं भरनी है, जिस तरह सैंडविच का शेप होता है ना, ऐसा ही बन के तैयार हो जाएगा। अब इसे मैंने ये फोल्ड कर दिया और इस तरह इसे हम चिपका देंगे। अगर कोई हिस्सा थोड़ा छोटा पड़ रहा है तो खींच के ऐसे बंद कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि आटा है, आसानी से चिपक जाएगा। अब इसे उंगलियों से इस तरीके से प्रेस करते हुए अच्छे से पैक कर दीजिए।
और इस तरीके से दबाने के बाद अब ये दोनों साइड है ना, यहाँ पर हमें इस तरह डिज़ाइन बनानी है। तो एक फॉक ले लीजिए और इससे इस तरीके से दबाकर आप ये डिज़ाइन तैयार कीजिए। ये देखिए बहुत ही अच्छा डिज़ाइन तैयार हो रहा है और सारा डिज़ाइन इसी तरीके से हमें बना के तैयार करना है। दोनों तरफ इसी तरह फॉक से हम डिज़ाइन तैयार करेंगे। इसे सेकने से पहले मैं दूसरा Sandwich Paratha और तैयार कर लेती हूँ। इसे मैं प्लेट में रख देती हूँ। दूसरा Sandwich Paratha हम दूसरे तरीके से तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक लोई ली है और इसे मैं बेल कर तैयार कर रही हूँ। तो एक बड़ी सी चपाती आपको ये बेल के तैयार कर लेनी है। ये देखिए बड़ी सी चपाती मैंने बेल के तैयार कर ली। अब हम इसे स्क्वायर पीस में कट करेंगे। तो इस तरीके से दोनों साइड से हम इसे कट करेंगे और फिर इधर से भी हम कट करेंगे और जो एक्स्ट्रा साइड्स बची हुई हैं ना, उन्हें हम हटा देंगे। ये देखिए एकदम स्क्वायर पीस ये बन के तैयार हो चुका है। और बस इसके ऊपर अब मैं सॉस नहीं लगा रही हूँ, इसके ऊपर मैंने लगाई है हरे धनिए और पुदीने की खट्टी चटनी। इससे बहुत ही यमी ये Sandwich Paratha बन के तैयार होगा। तो अच्छे से इसे लगा दीजिए। अच्छे से चटनी स्प्रेड करने के बाद अब जो स्टफिंग हमने तैयार की है वो हमें इसके ऊपर लगानी है। तो आपको सॉस या चटनी जो भी टेस्ट अच्छा लगे ना इसमें, वो आप ट्राई कीजिए। मुझे तो भाई दोनों ही पसंद है, तो मैंने दोनों तरह के ये सैंडविच पराठे तैयार किए हैं। तो ये देखिए, ये हमने जो स्टफिंग तैयार की थी ना, वो मैंने इस पर लगा दी। और साइड तो हमें बचानी थी, तो क्योंकि इन्हें हम चिपकाएंगे तो इनके ऊपर चटनी हमने नहीं लगाई है। तो अब हम इसे इस तरीके से पैक कर देते हैं। ये देखिए बहुत ही आसान है इसे पैक करना भी, कोई दिक्कत नहीं होती है। ये देखिए इस तरीके से खींच के थोड़ा सा बराबर कर लीजिए और इस तरह दबाकर पैक कर दीजिए। हो गया पैक, अच्छे से फिंगर से दबा दें। अब हम इस पर भी फॉक से डिज़ाइन बनाएंगे, जैसा कि हमने पहले paratha सैंडविच पर डिज़ाइन बनाए थे। तो ये अब मैंने तैयार कर लिया है। बहुत ही सुंदर लग रहा है paratha सैंडविच। तो अब हम इन्हें सेक लेते हैं। तो गैस पर मैंने तवा पहले ही गर्म करने रख दिया था। तवे पर ऑयल लगाकर इसे थोड़ा सा चिकना कर लीजिए। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। और अब ये paratha सैंडविच मैंने तवे पर रख दिया है। एक तरफ से सिकने दें इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए और फिर आप इसे पलट दें। ये देखिए हल्का हल्का गोल्डन हो चुका है। तो मैंने इसके ऊपर अब ये घी लगा दिया है। आप घी, बटर या ऑयल कुछ भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। अब इस तरीके से प्रेस करते हुए हम इसे सेकेंगे। अब ये मैंने इसे पलट दिया और इधर भी मैं इसके ऊपर घी लगा देती हूँ। अब इसे दोनों तरफ से पलट पलट कर अच्छा गोल्डन क्रिस्पी होने तक हम सेक कर तैयार करेंगे।
ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आ रहा है इसका और अच्छे से इस तरीके से आपको दबा दबा कर इसे सेक कर तैयार कर लेना है। इसके किनारे भी हमें सेक लेने हैं। अब ये बहुत ही अच्छा हमारा sandwich paratha बनके तैयार हो चुका है। ये देखिए, लग रहा है ना बहुत ही यमी। तो बस अब ये तैयार है, इसे आप निकाल लीजिए। इसी तरह सारे सैंडविच पराठे हमें सेक कर तैयार कर लेने हैं। अब मैं एक पीस आपको कट करके दिखा देती हूँ कि ये अंदर तक कैसा बना है। अब ये paratha मैंने कट कर लिया है और आपको इसे दिखा देती हूँ। ये देखिए, अंदर तक स्टफिंग से भरा हुआ है। बहुत ही डिलीशियस sandwich paratha बनके तैयार हुआ है। अगर recipe पसंद आई तो video को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। फिर मिलते हैं।